Hello everyone, welcome to EduTap. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज के हमारे इस सेशन में। और हमारी एक स्पेशल सीरीज चल रही है इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स की, तो जिसके तहत हम एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट डिस्कस करते हैं और उसके साथ उस कंसेप्ट पे बेस्ड कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चन डिस्कस किए जाते हैं। तो इसका ये पार्ट थ्री है आज, और Quantitative Aptitude का ये पार्ट थ्री होगा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट का। और ये ऐसे कंसेप्ट होते हैं जो आपके RBI Grade B 2022, SEBI Grade A 2021 और NABARD Grade A 2022 के एग्जाम में बहुत उपयोगी साबित होंगे। निश्चित रूप से इन कंसेप्ट पे बेस्ड क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज का हमारा सेशन। सेशन में आगे बढ़ने से पहले आप सभी को बताना चाहूंगा, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लें। फ्री कंटेंट और नोटिफिकेशन के लिए हमारा टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करें। तो do subscribe our YouTube channel as well as join our Telegram channel, जिसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज का हमारा कंसेप्ट। और जो आज का कंसेप्ट होगा ये एक ऐसा बेसिक कंसेप्ट है, मैं यहाँ पे देखो एक वर्ड मेंशन कर रहा हूँ स्टार्टिंग में ही, ये एक बेसिक कंसेप्ट है और इस कंसेप्ट का यूज बहुत सारे ऐसे टॉपिक होंगे क्वांट के जहां पे यूज होता है। ठीक है, ज्यादा मुश्किल क्वेश्चन मैंने नहीं लिए है, मैं हो सकता है कि बहुत मुश्किल क्वेश्चन भी इन कंसेप्ट पे बना सकता था, बट उद्देश्य हमारा इस बेसिक जो वर्ड मैंने लिखा है इस पर होगा आज। ठीक है, कि कंसेप्ट भी बनते होंगे तो कैसे बनते होंगे, ये कंसेप्ट का भी बेसिक कंसेप्ट है, समझ रहे हो ना। तो आसान क्वेश्चन ही लिए, मुश्किल नहीं लिए, ताकि आप यूज टू हो जाएं बस इसके साथ, ताकि आपको देख के पहचानने में दिक्कत ना हो कि ये कंसेप्ट कहां पे यूज हो रहा है। ठीक है, तो जो कंसेप्ट होगा आज का ये होगा जब कोई भी प्रोडक्ट है, ठीक है, कोई भी प्रोडक्ट है किन्हीं भी दो आर्टिकल की, ठीक है, कोई आर्टिकल वन है यहाँ पे, एक आर्टिकल टू है, अगर दो आर्टिकल्स की प्रोडक्ट इक्वल होगी इन दोनों आर्टिकल के प्रोडक्ट के, ठीक है, तो that means, और वो प्रोडक्ट कांस्टेंट है, ठीक है, सपोज मैं कहूं कि वो प्रोडक्ट जेड है और वो आर्टिकल ए और बी है, ठीक है, तो ए और बी की जो प्रोडक्ट है वो जेड के इक्वल है, ठीक है, और अगर जेड कांस्टेंट है, जेड क्या है यहाँ पे कांस्टेंट है, अगर जेड पे कोई चेंज नहीं हो रहा तो ये जो दोनों आर्टिकल होते हैं ये एक दूसरे के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं। ठीक है, मैंने क्या लिखा है यहाँ पे, एक दूसरे के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं। तो ये चीज कहां कहां पे लागू होगी, किन किन टॉपिक्स में लागू होगी, एग्जाम्पल के तौर पे समझते हैं। जैसे मैं बात करूं कि जो एक्सपेंडिचर होता है, ठीक है, एक्सपेंडिचर होता है, एक्सपेंडिचर इज इक्वल टू होता है रेट इनटू कंजम्पशन, ठीक है, रेट इनटू कंजम्पशन। तो जब भी हमारा एक्सपेंडिचर कांस्टेंट होगा तो रेट और कंजम्पशन एक दूसरे के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होंगे। कैसे होंगे? इनवर्सली प्रोपोर्शनल का मतलब होता है कि जो रेशियो रेट का होगा, अगर रेट का रेशियो ए रेशियो बी है तो कंजम्पशन का रेशियो क्या हो जाएगा, बी रेशियो ए हो जाएगा, अगर एक्सपेंडिचर कांस्टेंट है। ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पे समझने की कोशिश करिए। मान लीजिए मेरे पास थ्री सिक्सटी रुपीज है, तीन सौ साठ रुपए है टोटल, और मुझे एप्पल खरीदने हैं। जो एप्पल का रेट है वो वन ट्वेंटी रुपीज पर केजी है, ठीक है, वन ट्वेंटी रुपीज पर केजी है, तो मैं कितने केजी एप्पल खरीद पाऊंगा, तो मैं थ्री केजी एप्पल खरीद पाऊंगा। और कल को अगर ये ओरिजिनल रेट था, ये न्यू रेट है, अब एप्पल का रेट इंक्रीज हो गया, ठीक है, इंक्रीज होके कितना हो गया, वन एटी रुपीज पर केजी हो गया। तो अब थ्री सिक्सटी रुपीज में मैं कितना एप्पल खरीद पाऊंगा, टू केजी खरीद पाऊंगा, क्योंकि जो ये एक्सपेंडिचर है मेरे पास खर्चने के लिए थ्री सिक्सटी ही है। तो पहले अगर रेट वन ट्वेंटी था, अब वन एटी हो गया, तो पहले कंजम्पशन थ्री केजी थी, अब कितनी है, टू केजी। अगर मैं रेट में रेशियो देखूं सिक्सटी से सिंप्लीफाई करके टू रेशियो थ्री हो गया, और कंजम्पशन में रेशियो देखूं तो थ्री रेशियो टी, तो क्या ये एक दूसरे के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल नहीं है? है। तो ये किसके कारण है, क्योंकि ये एक्सपेंडिचर जो था ये हमारा कांस्टेंट था, ठीक है। बात समझ में आई सभी को क्या, कि एक्सपेंडिचर हमारा कांस्टेंट था भाई, ठीक है। और कहां कहां यूज हो सकता है, जैसे मैं बात करूं कि जो वर्क होता है, work that is equal to होता है टाइम इनटू एफिशिएंसी, ठीक है, टाइम इनटू एफिशिएंसी, ठीक है। और एफिशिएंसी क्या होती है यहाँ पे, एफिशिएंसी होती है work done in per unit time, work done in per unit time, कि जी निश्चित टाइम में किया गया काम ही एफिशिएंसी होती है, ठीक है ना। अब जैसे सपोज मैं बोलूं कि सेवेंटी चेयर्स बनानी है, ठीक है, दो बड़े ही है, ठीक है, फर्नीचर का काम करने वाले हैं, उनको सेवेंटी चेयर बनानी है, और वो कौन है, ए और बी है, ठीक है। तो ए जो है इन चेयर्स को बनाने में मात्र दस दिन का टाइम लेता है, टेन डेज का। तो इसको, इसकी जो एफिशिएंसी होगी वो क्या होगी कि ये सेवन चेयर बनाता होगा पर डे, क्योंकि सेवेंटी चेयर बना रहा है टेन डेज में, तो पर डे कितना बनाता होगा, सेवन, यही एफिशिएंसी होती है। और जब बी है ये फोर्टीन डेज में इसी काम को फिनिश कर रहा है, तो इसकी जो एफिशिएंसी होगी ये फाइव चेयर पर डे की होगी। तो दैट मीन्स देखो यहाँ पे दोनों की एफिशिएंसी में जो, दोनों की जो टाइमिंग में रेशियो है वो फाइव रेशियो सेवन, अगर टू से सिंप्लीफाई कर दूं, और एफिशिएंसी में रेशियो है सेवन रेशियो फाइव। ये किसके कारण हुआ, क्योंकि जो वर्क था ना, वर्क ये कॉन्स्टेंट है दोनों के लिए। ए जिस काम को कर रहा है बी भी सेम उसी काम को कर रहा है, तो इसीलिए दोनों के जो टाइम का रेशियो आया उसी का उल्टा एफिशिएंसी का रेशियो आ गया, ठीक है। यानी कि अगर टाइमिंग बढ़ रही है तो एफिशिएंसी डिक्रीज होगी, और अगर एफिशिएंसी बढ़ेगी तो टाइमिंग क्या है आपकी, डिक्रीज होगी। बात समझ में आई। चलिए नेक्स्ट और एग्जांपल लेते हैं। जैसे मैं बात करूं कि जो डिस्टेंस होता है हमेशा, अब जो डिस्टेंस है, डिस्टेंस इज इक्वल टू होता है टाइम इनटू स्पीड, ठीक है भाई, डिस्टेंस इज इक्वल टू होता है टाइम इनटू स्पीड। तो जब भी डिस्टेंस कांस्टेंट होगा तो टाइम और स्पीड एक दूसरे के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होंगे हमेशा, ठीक है। जैसे मैं कहूं कि 400 किलोमीटर कवर करना है, दो लोग हैं ए और बी, ठीक है। अब जो ए की स्पीड है भाई, ए की स्पीड है 20 किलोमीटर पर आवर, और जो बी की स्पीड है वो है 80 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। तो जो ए का टाइम होगा, ए को कितना टाइम लगेगा, 400 किलोमीटर 20 की स्पीड से कवर करेगा 20 आवर्स के अंदर। जो बी है वो 400 किलोमीटर 80 की स्पीड से कवर करेगा 5 आवर के अंदर। अब इनकी स्पीड में अगर रेशियो देखूं तो वन रेशियो फोर है, और अगर टाइम में रेशियो देखूं तो फाइव से कैंसिल होके कितना है, फोर रेशियो वन है। क्या एक दूसरे के इनवर्सली प्रोपोर्शनल नहीं है? तो यानी जब भी टाइम डिस्टेंस कांस्टेंट हो, टाइम और स्पीड एक दूसरे के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होंगे। बट ये ध्यान रखिए जो ये प्रोडक्ट है ये दोनों आर्टिकल की मल्टीप्लीकेशन पर निर्भर करती हो, दोनों की गुणा करने के बाद ही आता हो, ठीक है। जैसे मैं एरिया की बात करूं, किसी रेक्टेंगल का एरिया है, क्या होता है, लेंथ इनटू विड्थ होता है भाई, ठीक है। अब हमने कहा कि किसी कोई रेक्टेंगल है, रेक्टेंगुलर रूम ही है सपोज, उसका जो बेस है, बेस का एरिया 300 स्क्वायर सेंटीमीटर है, ठीक है। और अगर इसकी लेंथ जो है, लेंथ पहले 20 थी, ठीक है, तो विड्थ कितनी होगी, जाहिर सी बात है 15 होगी भाई, क्योंकि 300 है तो 20 इंटू फिफ्टीन तभी तो ये होगा। अब बहुत बार दे देगा कि इसकी विड्थ को कितना कम करें, कि कितने परसेंट कम करें कि सेम आ जाए। तो ये ध्यान रखिए कि अगर जो लेंथ रेशियो लेंथ में है, ठीक है, सॉरी लेंथ और विड्थ में है ओरिजिनली, ये लेंथ और विड्थ यहाँ पे ले लेते हैं, ये एरिया है। पहले लेंथ 20 थी तो विड्थ कितनी थी भाई, 15 थी, तो लेंथ और विड्थ में रेशियो पहले कितना था, 20 रेशियो 15। अब वो अगर विड्थ को इंक्रीज करना चाहता है तो उसी प्रोस्पेक्ट में उसको लेंथ को डिक्रीज करना पड़ेगा, समझ रहे हैं ना, यानी एरिया इक्वल रहेगा, दोनों इनवर्सली प्रोपोर्शनल होंगे। तो लेंथ और विड्थ का रेशियो पहले इतना था, अगर अब वो इसके एरिया पे चेंज नहीं करना चाहता और विड्थ को इंक्रीज करना चाहता है तो आपका इस तरीके से बन जाएगा, ठीक है। तो पहले लेंथ 20 थी या 15 रहेगी, पहले विड्थ 15 थी, अब कितनी होगी, 20 होगी, ठीक है। इस तरीके से यानी कि यहां भी क्या होंगे, लेंथ और विड्थ एक दूसरे के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होंगे, ठीक है। जो रेशियो लेंथ में होगा, अगर पहले लेंथ 20 थी तो विड्थ 15 थी, अगर अब लेंथ 15 होगी तो विड्थ कितनी हो जाएगी, 20 हो जाएगी। अगर लेंथ डिक्रीज हो रही है तो विड्थ इंक्रीज होगी, अगर एरिया पे कोई फर्क नहीं है, अगर एरिया कांस्टेंट है तो। क्लियर है जी, बात समझ में आई। छोटे छोटे कंसेप्ट है, बहुत बेसिक कंसेप्ट है, लेकिन बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन में यूज होते हैं, ठीक है। बहुत बड़े कंसेप्ट पे जाने के बजाय पहले छोटे छोटे बेसिक कंसेप्ट सीख लेते हैं। अब इस पे देखो प्रैक्टिस क्वेश्चन भी लेंगे हम, और वो भी मैंने बेसिक लिया है, मैं पहले ही बता चुका हूं वीडियो में कि आज हमारा उद्देश्य कोई बहुत अच्छे क्वेश्चन लेना नहीं है, ठीक है। हमारा उद्देश्य है कि जो कंसेप्ट भी बनते हैं वो बेसिक कहां से बनते होंगे, किस तरीके से सारे कंसेप्ट्स को एक तरीके से ध्यान में रखा जा सकता है, ठीक है। चलो तो अब इस पे प्रैक्टिस क्वेश्चन ले लेते हैं कुछ। देखो जैसे पहला क्वेश्चन आप सबके सामने, if the rates of sugar decreases by 25% then a man bought 4.5 kg more in rupees 270, find how much he bought now in rupees 405। ठीक है कि अगर शुगर का जो प्राइस है, जो रेट्स है वो डिक्रीज हो जाते हैं, कितना डिक्रीज हो गए भाई, 25%, और एक आदमी 270 में 4.5 केजी मोर खरीद पा रहा है, तो find how much he bought now in 405। अब यहां पे देखो, अब जो अगर मैं सिर्फ यहां तक क्वेश्चन को देखूं, ठीक है, तो यहां तक ये जो एक्सपेंडिचर है 270 ये कांस्टेंट है, यानी अगर रेट पहले 100 था, ओरिजिनल रेट 100 था, तो न्यू रेट कितना हो जाए, 25% डिक्रीज हो जाए, तो कितना हो जाएगा 75। तो रेट में रेशियो कितना होगा, 4 रेशियो 3। तो कंजम्पशन में रेशियो कितना रहा होगा, पहले 3 रही होगी तो अब कितनी होगी, होगी 4। बट जो है कंजम्पशन इंक्रीज हो रही है, कितना, 4.5 केजी मोर। हमारे अकॉर्डिंग कितना इंक्रीज हो रही है, 1, तो 1 की वैल्यू 4.5 केजी भाई। तो थ्री की वैल्यू कितनी होगी, थ्री की वैल्यू होगी थ्री इंटू फोर पॉइंट फाइव यानी कि twelve sorry thirteen point five K G, और फोर की जो वैल्यू होगी इंटू फोर पॉइंट फाइव यानी कि एटीन के जी। तो पहले वो टू सेवेंटी में थर्टीन पॉइंट फाइव के जी खरीद रहा था और आज वो टू सेवेंटी में कितना खरीद पा रहा है, एटीन के जी खरीद पा रहा है, बट वो एटीन के जी खरीद पा रहा है टू सेवेंटी में। तो पर केजी रेट कितना होगा भाई, टू सेवेंटी में अगर एटीन केजी खरीदी तो पर केजी रेट कितना होगा, टू सेवेंटीन को एटीन से डिवाइड कर लो तो ये एटीन से कटेगा, वन से गया नाइन जीरो, क्या कितना आ गया फिफ्टीन, यानी जो रेट है वो फिफ्टीन रुपीज पर केजी है। पहले ज्यादा रहा होगा, अब डिक्रीज हो गया भाई, ठीक है। तो फिफ्टीन रुपीज पर केजी है और उसे खरीदना कितने में है, अब फोर जीरो फाइव में खरीदना है, तो four zero five divide by fifteen, ठीक है, तो फाइव से कटेगा कितना थ्री, तो फाइव से कटेगा एटी वन, फाइव एट जा और ये वन, फिर थ्री से कटेगा कितना ट्वेंटी सेवन के जी। तो अब वो फोर जीरो फाइव रुपीज में कितना खरीद पाएगा, ट्वेंटी सेवन के जी, ठीक है। मतलब कंसेप्ट समझ में आना चाहिए, बेसिक चीज पता चल गई तो उसके बाद फिर दिक्कत नहीं होगी। इस टाइप की चीजें आपको ढूंढनी होती है क्वेश्चन के अंदर, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। देखो next question number two, A is twenty percent more efficient than B. A जो है वो बी से ट्वेंटी परसेंट मोर एफिशिएंट है and able to finish a piece of work in three days less than B. Find the time taken by B alone to finish thirty percent of that work. जो ए है वो बी से ट्वेंटी परसेंट मोर एबल है भाई, तो दैट मीन्स क्या हुआ कि जो उनकी एफिशिएंसी है, अगर बी की एफिशिएंसी हंड्रेड यूनिट पर डे की है तो ए की एफिशिएंसी वन ट्वेंटी होगी। अगर मैं इनको सिंप्लीफाई कर लूं तो सिक्स रेशियो फाइव होगा। अब काम सेम कर रहा है, सेम काम को करते हुए थ्री डेज लेस लगते हैं उसको, तो दैट मीन्स जो टाइमिंग का रेशियो होगा दोनों में वो कितना होगा, फाइव रेशियो सिक्स होगा। तो ए को यहां से बी से कितना कम लग रहा है वन, और कम कितना लग रहा है थ्री डेज, तो वन की वैल्यू कितनी होगी थ्री, तो फाइव की वैल्यू कितनी होगी फिफ्टीन, और सिक्स की वैल्यू कितनी होगी एटीन। इंटू थ्री करेंगे ना दोनों को ओरिजिनल वैल्यू में कन्वर्ट करने के लिए, ratio is the just comparison, ठीक है। तो यानी कि बी उस कंप्लीट काम को एटीन डेज में खत्म करता है और जो ए है वो उस काम को फिफ्टीन डेज में फिनिश करता है, ठीक है। अब find the time taken by B alone to finish thirty percent of that work, ठीक है। अब अगर पूरा काम हंड्रेड परसेंट काम एटीन डेज में करता है, ठीक है, हंड्रेड परसेंट काम करता है एटीन डेज में, तो थर्टी परसेंट कितने दिन में करेगा फिर, एटीन बाय हंड्रेड इंटू थर्टी, जीरो से जीरो कट गया, तो एटीन थ्री जा फिफ्टी फोर बाई टेन, तो फाइव पॉइंट फोर डेज में बी जो है वो उसका थर्टी परसेंट वर्क फिनिश कर देगा। तो that means option E is the right answer, ठीक है जी, बात समझ में आई सभी को। चलिए नेक्स्ट, X takes six hour less than Y to cover a certain distance. X जो है वो Y से छह घंटे कम लेता है किसी भी डिस्टेंस को कवर करने में। Speed of Y is thirty percent more faster than X, ठीक है। अब जो Y की स्पीड है वो X से 30% मोर फास्टर है, यहाँ पे X जो है वो छह घंटे कम ले रहा है Y से, तो दैट मीन्स ये तो हमें पता ही चल गया कि Y की स्पीड ज्यादा है, बट Y की स्पीड कितनी ज्यादा है, 30% मोर। तो दैट मीन्स यहां से अगर मैं बात करूं, रिलेशन बनाऊं X और Y की स्पीड में, तो जो Y है वो 30% मोर फास्टर है, तो X अगर 100 है तो Y कितना होगा जी, 130 होगा। तो दोनों की स्पीड में रेशियो हो गया टेन रेशियो थर्टीन, और सर्टेन डिस्टेंस मतलब दोनों के लिए सेम है, तो जो स्पीड का रेशियो है उसी को इन्वर्स कर दें तो टाइम का रेशियो, टाइम का रेशियो कितना, थर्टीन रेशियो टेन। अब जो x है वो y से कितना टाइम कम ले रहा है, थ्री यूनिट, और कम कितना ले रहा था, सिक्स आवर, तो थ्री की वैल्यू सिक्स होगी तो वन की वैल्यू टू होगी भाई, तो थर्टीन की वैल्यू इंटू टू करेंगे तो y x को जो टाइम लग रहा है वो ट्वेंटी सिक्स आवर लग रहा है, और जो y को टाइम लग रहा है इंटू टू तो ट्वेंटी आवर लग रहा है, ठीक है। अब जो स्पीड होगी, टाइम आ गया हमारे पास, जो स्पीड होगी वो उल्टा हो जाएगी इनका, तो x की जो स्पीड होगी वो 20 किलोमीटर पर आवर होगी और जो y की स्पीड होगी वो 26 किलोमीटर पर आवर हो जाएगी, समझ रहे हो ना, इसी के अकॉर्डिंग सर्टेन डिस्टेंस बोला है उसने, ठीक है। तो if z is 20% slower than x, अगर जो z है वो 20% स्लोअर देन x हो, ठीक है भाई। अब स्लोअर देन x बोला है उसने, आप ऐसा भी कर सकते थे यहाँ की तीनों का ही रिलेशन बना सकते थे अलग अलग, ठीक है। तो x अगर 20% स्लोअर है तो x की जो स्पीड है वो 20 किलोमीटर पर आवर है यहाँ के अकॉर्डिंग, ठीक है। वो कितनी भी हो सकती है, वैसे सर्टेन डिस्टेंस बोला है, ठीक है, बट ये समझाने के लिए है सिर्फ, ये बात ध्यान रखिएगा, ठीक है। अदरवाइज यहां से रिलेशन बनाना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा क्योंकि रेशियो तो कितना भी आ सकता है ना, बट यहाँ परफेक्ट टाइमिंग दे रखी है, सिक्स आवर लेस देन बोला है, तो दैट मीन्स ट्वेंटी और ट्वेंटी सिक्स ही हमारी परफेक्ट स्पीड होंगी, ठीक है। तो ट्वेंटी परसेंट स्लोअर देन एक्स है, तो अगर एक्स की स्पीड ट्वेंटी है तो इसका एट्टी परसेंट होगी जेड की स्पीड, क्योंकि ट्वेंटी परसेंट स्लोअर है, तो एट्टी परसेंट ऑफ ट्वेंटी हो गया सिक्सटीन किलोमीटर पर आवर। तो जेड की स्पीड कितनी आ गई, सिक्सटीन किलोमीटर पर आवर। तो हमसे पूछ रहा है कि find the time taken by Z to cover a distance of eighty eight kilometre. तो एटी एट किलोमीटर सिक्सटीन की स्पीड से सोलह पंजे अस्सी, फिर सोलह पंजे अस्सी, तो फाइव पॉइंट फाइव आवर्स लगेंगे, ठीक है। तो यानी कि ऑप्शन डी जो होगा वो आपके क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर होगा यहाँ पे। बात समझ में आई? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अब ये एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए होमवर्क है, ठीक है। तो आप सभी को कमेंट सेक्शन में इस क्वेश्चन का आंसर जरूर पिंग करना है, बताना है हमें कि क्या होने वाला है, ठीक है जी। चलिए, तो थैंक यू वेरी मच, आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया सेशन से जुड़ने के लिए। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो सुबह दस से शाम के सात बजे तक आप दिए गए नंबर पे कॉल कर सकते हैं हमें, या फिर hello at the rate EduTap dot co dot in पे ट्वेंटी फोर इंटू सेवन आप कभी भी मेल कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए हमारी website W W W dot EduTap dot co dot in को भी विजिट कर सकते हो, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में इसी जोश और उत्साह के साथ। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।